हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप लोगों के साथ में ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो इसका जो शोल्डर है वो सिक्स इंच है, मैं पहले ही कटिंग कर ली हूँ और आर्म होल साढ़े छः इंच रखी हूँ और फिर जितना भी बॉडी का मेजरमेंट है उसी से हमें माप लेना है और उसमें two inch plus extra extra margin का रख लेना है। तो उसी हिसाब से हमें कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ पे मैं निशान लगा ले रही हूँ गले की चौड़ाई का। तो जो गले की चौड़ाई होती है वो मैं रख रही हूँ थ्री इंच और लंबाई है ग्यारह इंच और नीचे से थोड़ा सा गहराई ज़्यादा चाहिए तो इसीलिए मैं साढ़े तीन इंच रख रही हूँ गहराई के लिए, गले की जो चौड़ाई होती है उसके लिए। ऊपर तीन इंच और नीचे साढ़े तीन इंच और लंबाई ग्यारह इंच। आप इसमें अपने पसंद से कोई भी चेंजेस कर सकते हैं, जितना आपको गहराई पहनना है। डिप अगर और थोड़ा ज़्यादा करना है तो साढ़े ग्यारह कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर करने पे फिर ख़राब हो जाएगा। और इस तरीके से देखिए लाइन सीधा खींच लेने के बाद और उसके बाद इस तरीके से डिजाइन का निशान लगा लेना है। जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ उसी तरीके से, जिस तरीके से आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है उसी तरीके से निशान लगा करके कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से चौक की मदद से अच्छे से सेप देते हुए निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए मार्किंग हो चुकी है। अब इसी मार्किंग के हिसाब से यहाँ पे बकरम की कटिंग कर लेना है। ये जो ब्लाउज के डिजाइन में बना रही हूँ बिना अस्तर वाले कपड़े पे मैं बना रही हूँ इसीलिए, और नहीं तो अगर अस्तर वाले कपड़े पे बनाती तो इसको सिंपल भी लाइनिंग के कपड़े के साथ मेन कपड़े को अटैच करके और पलट करके डिजाइन जो है वो उस पर बना सकते हैं। मगर इसमें मैं अस्तर नहीं लगा रही हूँ, इसीलिए मैं बकरम लगा करके अलग से पेस्टिंग करके और बना रही हूँ। इस तरीके से मैं कैसे बनाती हूँ आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए बकरम को लाइनिंग का कपड़ा एक लेना है, इसी से मिलता जुलता कपड़ा मैं ले ली हूँ, रेड कलर का ही है, और उसी के ऊपर अटैच करके कंप्लीट कर लेना है। जिस तरीके से हम बकरम अटैच करते हैं, रेडी करते हैं, उसी तरीके से कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से रेडी हो चुका है। उसके सेंटर में एक कट लगाना है और ब्लाउज का जो मेन पार्ट है बैक वाला उसमें भी सेंटर में एक कट लगाना है और दोनों कट को सामने रखते हुए पहले सीधी सिलाई लगा लेना है। इसके सीधी सिलाई लगाने से अटैच हो जाएगा और बिल्कुल भी इधर उधर खसकेगा नहीं डिजाइन पे हम जब सिलाई लगाते हैं तब, और बहुत ही फिनिशिंग के साथ डिजाइन जो है वो बन करके कंप्लीट हो जाएगा। सीधी सिलाई लगाने के बाद पूरे डिजाइन पे, पूरे नेक पे सिलाई लगा लेना है। बकरम के बिल्कुल पास में लगाएंगे मगर सिलाई जो है वो बकरम पे नहीं लगेगा। ये देखिए इस तरीके से, और दोनों तरफ हमें इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है। इस तरफ भी मैं सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए दोनों साइड सिलाई लग करके, यानी कि पूरे नेक पे सिलाई लग करके कंप्लीट हो चुका है। अब हमें कपड़े की कटिंग कर देनी है और थोड़ा मार्जिन रखते हुए कपड़ा की कटिंग करेंगे। हाफ इंच जितना मार्जिन रखेंगे और बाकी कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे। आप इसको अगर लाइनिंग वाले कपड़े पे बना रहे हैं, यानी कि अस्तर लगा करके बना रहे हैं, तो आसानी से पहले अस्तर के साथ मेन कपड़े को अटैच करके और पलट देंगे तो बन करके कंप्लीट हो जाएगा। ये मैं बिना अस्तर वाले ब्लाउज बना रही हूँ।
पूरे डिजाइन पे छोटे छोटे कट लगाने हैं इस तरीके से, ताकि डिजाइन में फिनिशिंग अच्छे से आए। कट लगाने के बाद इस तरीके से पलट लेना है। पलटने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। अच्छे से डिजाइन को पलट ले, जहाँ भी नोक बना हुआ है वहाँ किसी भी नुकीले चीज़ की मदद से अच्छे से उसको सेफ दें, अच्छे से निकालें उसका नोक, ताकि फिनिशिंग जो है वो अच्छे से आए और देखने में लुक इसका काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगे। तो ये देखिए पलट दी हूँ मैं यहाँ पे। अब पलटने के बाद पूरे नेक पे एक सेट की सिलाई लगा लेनी है, मगर बिल्कुल किनारे पे नहीं सिलाई लगाएंगे, थोड़ा सा अंदर करते हुए एक पॉइंट अंदर लेते हुए पूरे नेक पे सिलाई लगा लेंगे फिनिशिंग के साथ। कपड़े को हाथों की मदद से अच्छे से प्रेस करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। जब भी हम डिजाइन बनाते हैं तो छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान दें तो अच्छे से और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जो है वो डिजाइन बन करके कंप्लीट हो जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से कपड़े को फैलाते जाना है अच्छे से और सिलाई जो है वो लगाते जाना है। और जहाँ भी घुमाव देना है वहाँ मशीन की जो सुई है उसको अंदर ही रखेंगे और फिर अच्छे से कपड़े को घुमा लेंगे। पूरे नेक पे इसी तरीके से हमें सिलाई लगा लेना है। उसके बाद कमर के जो प्लेट डालते हैं वो डाल लेना है। मैं चाहती हूँ कि जो लोग भी मेरा वीडियो देखें वो अच्छे से सीख करके जाएं और जो भी आपको डाउट हो वीडियो में कुछ भी अगर समझ में नहीं आ रहा है कहीं भी तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। मैं कोशिश करती हूँ आपको अच्छे से अच्छा से तरीके से बताने की। ये देखिए कमर के प्लेट्स डल लगे हैं। अब जो कमर का बॉटम होता है उसकी भी हमें अच्छे से लंबाई का जो निशान है उसमें लंबाई का निशान सही से फिटिंग के हिसाब से हमें रखना है और सिलाई लगा देना है। ये देखिए सिलाई लग चुका है। अब हम निशान लगा रहे हैं। देखिए जैसे मैं निशान लगा रही हूँ ऐसे ही लगा लेना है और इसके ऊपर लेस अटैच करना है। मैं यहाँ पे गोल्डन कलर का लेस ले रही हूँ। आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं, अपने पसंद का कोई भी डिजाइन ले सकते हैं। और इसके ऊपर जहाँ तक मैं निशान लगाई हूँ वहीं तक लेस अटैच करना है। लेस को अच्छे से घुमाते जाएंगे, सुई को अंदर रखेंगे, कपड़े को मोड़ते जाएंगे और इसी तरीके से लेस लगा लेंगे। ये देखिए जहाँ तक निशान लगाई थी वहीं तक लेस को लगाना है और लेस में दोनों तरफ सिलाई लगा करके अटैच करना है।
तसल्ली के साथ आराम आराम से अगर बनाएंगे तो बहुत अच्छे से फिनिशिंग के साथ ब्लाउज का या बाजू का डिज़ाइन अच्छे से बन जाएगा। और मैं इस चैनल पे बल सॉरी ब्लाउज और बाजू लटकन यही सब इसी तरीके का वीडियो अपलोड किया करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन के साथ में सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मेरा न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। और जो लोग भी इस तरीके का वीडियो देखना पसंद करते हैं उनके पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुझे आप सबकी सपोर्ट की ज़रूरत है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें। तो ये देखिए इसी तरीके से लैस अटैच कर लेना है और इसी तरीके से दोनों तरफ हमें कर लेना है। एक तरफ लग गया है और दूसरे तरफ भी इसी तरीके से अटैच कर लेना है। ये देखिए लैस अटैच हो चुका है। उसके बाद फिर से निशान लगाएंगे इतने में इसी तरीके से और इसके ऊपर भी हमें लैस अटैच कर लेना है। मगर यहाँ पे मैं जो फ्रिल वाली लैस आती है वो भी गोल्डन कलर का ही है। अगर आप चाहें तो पूरे पे एक ही तरीके का लैस लगा सकते हैं या फिर जैसे मैं लगा रही हूँ दो तरीके का, उस तरीके से भी लगा सकते हैं। और उसके बाद यहाँ भी हमें लैस अटैच कर लेना है। और जहाँ पे ये कोना बना हुआ है जिस तरीके से, तो उसमें थोड़ा सा एकदम बारीक वाला प्लेट डालेंगे तो अच्छे से उसका शेप जो है वो बन करके कंप्लीट हो जाएगा। तो इस निशान से उस निशान तक हमें अच्छे से लैस को अटैच कर लेना है। ये देखिए लैस अटैच हो चुका है। दो, दूसरे तरफ भी लैस पे सिलाई लगा देना है। पूरे लैस पे सिलाई लग करके कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए अच्छा लग रहा है, देखने में ही इसका लुक अच्छा लग रहा है, पहनने के बाद और भी सुंदर लगता है। अब इसके ऊपर लगाने के लिए लटकन मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे लटकन भी बन करके कंप्लीट हो चुका है। अब इसको भी इसी तरीके से दोनों साइड हमें लटकन को अटैच कर देना है। लटकन अटैच हो चुका है, दूसरे तरफ भी अटैच कर लेंगे, एक तरफ हो गया है। अच्छे से लटकन को चेक कर लें डोरी को, ताकि वो अच्छे से पक्की सिलाई लग गई है कि नहीं। और ये देखिए पूरा जो ब्लाउज का डिज़ाइन है वो बन करके कंप्लीट हो गया है। कैसा लगा आपको ये ब्लाउज का डिज़ाइन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरा कोशिश है कि मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश करती हूँ, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगता है। और शेयर ज़रूर कीजिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये रहा इसका फाइनल लुक।
बहुत ही प्यारा बन करके तैयार हो जाता है, बहुत ही आसानी से, बिना कोई दिक्कत के। Thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद।